हेलो फ्रेंड्स, welcome and नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? होप आप सभी लोग ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं कुछ ऐसी चीज़ें बनाने जा रही हूँ जो घर में पड़े हुए बेकार सामानों से बनाई जा सकती हैं। इनके लिए हमें कुछ भी एक्स्ट्रा परचेज नहीं करना है। आज मैं बिल्कुल उन्हीं चीज़ों का यूज़ करूँगी जो हम लोग बिल्कुल बेकार समझ के फेंक देते हैं और जिनका कोई भी यूज़ नहीं होता। तो चलिए without wasting of time start करते हैं आज का वीडियो। तो पहले सबसे पहले मैंने कुछ cardboard के पीसेस लिए हैं और उनको मैंने एक शेप दे के कट किया है। तो इसको कट करने के लिए मैंने सबसे पहले मार्क कर लिया है कि मुझे क्या शेप देना है और उसके बाद मैं इसके दो पीस कट करूँगी। तो देखिए, थोड़ा सा सावधानी से करना है क्योंकि ब्लेड हाथ में ना लगे। इस तरह से मैंने इस तरह का एक शेप दिया है और इन दोनों को मैं किसी भी फेविकोल या कोई भी एडहेसिव से एक दूसरे को स्टिक कर देंगे तो ताकि थोड़ा सा थिक हो जाए और ये टूटे ना या सॉफ्ट ना दिखे। अब मैंने एक बाउल में वन स्पून फेविकोल लिया है और टू स्पून उसमें पानी मिक्स किया है और उसको मिक्स करने के बाद मैंने पेपर के छोटे छोटे पीसेस को कट करके इसके एजेस पे लगा देंगे ताकि एजेस स्मूथ दिखें। उसके बाद मैं स्प्रे पेंट से कलर कर ले रही हूँ और इस तरह से ये मेरा पहला DIY रेडी हो जाएगा। कलर करने के बाद थोड़ा सा टाइम देना होगा ताकि ये ड्राई हो जाए। कलर होने के बाद ये कुछ इस तरह का लग रहा है। अब मैं इस पर कपड़े हैंग करूँगी। तो देखिए ये पतली स्ट्रिप की फ्रॉक है और ये बिल्कुल शोल्डर से स्लिप नहीं करेगी और ये जैसे मैंने हैंग करी है वैसे ही रहेगी। अब नेक्स्ट organizer के लिए मैंने थोड़ा सा बड़ा सा cardboard का पीस लिया है और इस पर भी मैं मार्क कर ले रही हूँ। तो ऊपर से तो मैं थोड़ा सा हैंगर जैसा ही शेप दे रही हूँ और नीचे से मैं प्लेन रखूँगी और बीच बीच में उसमें से स्ट्रिप कट करूँगी। तो देखिए मैं इस तरह से मार्क करने के बाद मैंने स्केल का यूज़ किया है जो सिंपल सिंपल स्ट्रिप्स बनानी है उसके लिए, और इक्वल साइज़ की हम सारी स्ट्रिप्स बनाएंगे। और इस तरह से देखिए मैं मार्क करना है। आपको कटने के बाद समझ में आएगा कि मैं क्या शेप दे रही हूँ इसमें। अब धीरे धीरे इसको भी कट कर लेंगे और इसके भी हमें दो पीस ही कट करने हैं ताकि इसको हम ज्वाइन कर सकें। दोनों पीस कट हो जाने के बाद इसको भी हम एक दूसरे के ऊपर स्टिक करेंगे। एक पीस मैंने पहले से ही कट करके रख लिया है ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए।
इस तरह से देखिए कंप्लीट हो गया। और स्टिक करने के बाद ड्राई होने देंगे और ड्राई होने के बाद सेम प्रोसेस से इस पे भी हमने चारों तरफ से पेपर के छोटे छोटे पीसेस को स्टिक कर दिया है। अब मैंने जूट रोप को लिया है और जूट रोप से इसको कवर कर देंगे ताकि ये मजबूत भी हो जाएगा और देखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। तो स्टार्टिंग और एंड में हम ग्लूगन का यूज़ करेंगे ताकि ये स्टिक हो जाए। और जब भी कोई चीज़ खुलती है तो स्टार्टिंग से या एंड से ही खुलती है, मिडिल से नहीं खुलती है, इसलिए मैंने मिडिल में ग्लूगन का यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो कर सकते हैं, बट मुझे थोड़ा सा वेस्टेज लग रहा था इसलिए मैंने यूज़ नहीं किया है उसको। इस तरह से पूरा कवर कर लेंगे, जहाँ जहाँ छूटा हुआ है वहाँ भी छोटे छोटे पीस लेकर के हम कवर कर देंगे। ऊपर का हैंडल भी कवर कर देंगे। कवर करने के बाद ये सुंदर तो दिखेगा ही, साथ में ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हो जाएगा, क्योंकि मैंने पहले से ही cardboard की दो लेयर लगाई हुई है और ऊपर से ये जूट रोप लग जा रही है। अब नीचे बीच बीच में जहाँ पे बचा है उसको भी कवर कर देंगे और ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और देखिए बातों बातों में ये organizer भी कंप्लीट हो गया। अब इसमें हमारे तीन पार्टीशन हैं जिसमें हम अलग अलग तरह की चीज़ें हैंग कर सकते हैं। मैंने स्टॉल के लिए यूज़ किया है, आप इसको कुछ भी हैंग कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट है कि इसमें आपको विजुअल भी है और स्पेस भी कम लेता है, क्योंकि एक ही हैंगर में हमने तीन आइटम्स इंक्लूड किए हैं। ये दोनों organizer इंस्पायर्ड हैं अमेजन से और मैंने वहीं पे इस तरह के organizer हैंगर देखे थे। अब मैंने cardboard का एक बड़ा सा बॉक्स लिया है और इसको बीच में से दो पीस में कट किया है। थिक करने के लिए साइड से मैं एक एक पीस और स्टिक कर दूंगी ताकि ये टूटे ना, और इसको एक ओल्ड बेडशीट से कवर कर देंगे। ओपन ना हो, अच्छे से स्टिक रहें, इसके लिए मैंने टेप का यूज़ किया है। कोई भी टेप यूज़ कर सकते हैं, पेपर टेप या फिर सेलो टेप या ब्राउन टेप, कोई भी टेप यूज़ कर सकते हैं। मैंने ब्राउन टेप का यूज़ किया है, अभी मेरे पास यही अवेलेबल था। और इस तरह से मैं इसको कवर कर ले रही हूँ। दोनों पीसेस को मुझे कवर करना है और उसके बाद ड्राई होने के लिए रख देंगे।
अब मैं आइसक्रीम के खाली वाले कप ले रही हूँ और इस पे से जो ऊपर पेपर लगा रहता है वो हटा दे रही हूँ और इसको मैं रेड कलर से पेंट कर दूँगी ताकि ये देखने में मैच करें और अच्छे लगें। आइसक्रीम कप को मैं एक बॉक्स के नीचे की साइड में स्टिक कर दे रही हूँ और ये स्टैंड जैसा बन जाएगा। इसके लिए मैंने फाइव यूज़ की हैं ताकि बीच में भी थोड़ा सा वेट ले सके। और अब इसको पलट के इसमें ये चारों रोड साइड साइड से लगा देंगे। थोड़ा सा ऊपर की साइड में ग्लू गन लगा दीजिए ताकि ये सिक्योर रहे। ग्लू गन मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये जल्दी से ड्राई भी हो जाता है और थोड़ा ज़्यादा मजबूत रहता है। इसके ऊपर मैंने दूसरा बॉक्स रख दिया है। इस तरह से ये मेरा ट्रॉली जैसी रेडी हो गई है। ट्रॉली या कहें कि दो पार्ट की एक रैक जैसी रेडी हो गई है। इसको हम कुछ भी रख सकते हैं। आप चाहें तो इसे मेकअप organizer की तरह से यूज़ करिए या फिर आप इसमें बच्चों के टॉय वगैरह रख लीजिए। काफ़ी स्पेस है और इसमें इजीली सारे सामान एडजस्ट हो जाते हैं और देखने में भी ये बहुत सुंदर सा लगता है। आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। फोर्थ organizer के लिए मैंने एक मिडिल साइज़ का cardboard का बॉक्स लिया है। इसको मैं तिरछा कट कर रही हूँ और इस तरह से एक पीस अलग हो जाएगा। तीनों साइड से मैंने कट किया है और इसको भी फेविकोल से मैं इसमें कुछ और cardboard के पीसेस लगा दे रही हूँ ताकि ये थिक हो जाए। छोटे छोटे पीसेस और मैंने एक्स्ट्रा काट के रखे हैं, इनको मैं पेपर से कवर कर लूँगी इस तरह से। और ये बॉक्स को भी मैं पेपर से कवर कर दूँगी ताकि देखने में ये सुंदर लगे। आप चाहें तो कपड़े का भी यूज कर सकते हैं। अभी मैं इसके लिए पेपर का यूज़ कर रही हूँ। सभी साइड से रैप करने के बाद इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हमने जो छोटे छोटे पीसेस रेडी किए थे रैप करके उनको कंप्लीट करेंगे। चार पीसेस मैंने लिए थे तो मैं चारों को चारों साइड से स्टिक कर दूंगी। इसके लिए भी मैं ग्लूगन की ही हेल्प ले रही हूँ। आप चाहें तो फेविकोल से भी स्टिक कर सकते हैं। और इसके बाद मैं कोल्ड ड्रिंक की बॉटल का एक कैप ले रही हूँ जिसको मैंने आगे ग्लूगन की हेल्प से स्टिक किया है। इस तरह से स्टिक करेंगे और कलर मैच करने के लिए इसको मैं रेड कलर से कलर कर दूंगी। ऊपर से भी ग्लूगन लगा दीजिए ताकि ये मजबूत रहे। और एक सीट को हम इसके ऊपर से रख देंगे। नीचे इतना स्पेस रखेंगे कि जो अभी मैंने बॉक्स बनाया है वो उसमें डाल सकें। इस तरह से कंप्लीट हो गया ये और ये एक ड्रॉयर रेडी हो गई है। इसमें हम बच्चों की इरेजर, शॉर्पनर या पेंसिल वगैरह रख सकते हैं, कलर वगैरह रख सकते हैं और ऊपर बुक्स वगैरह रख सकते हैं ताकि ये एक जगह अच्छे से रहें और इधर उधर बिखरी हुई ना दिखें। इस तरह से मैंने सारे organizer रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत काम के ये organizer हैं, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये बहुत मजबूत रहते हैं, आप ये ना सोचें कि ये cardboard का बना हुआ है तो बहुत जल्दी टूट जाएगा या कुछ भी। मैं इसको काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ इस तरह के organizer, और ये बहुत चलते हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं। और सबसे बेस्ट पार्ट तो यही है कि हमारा सामान इस तरह से ऑर्गेनाइज रहता है।